इन दिनों सोशल मीडिया पर प्रभु श्री राम की कुछ तस्वीरें वायरल हो रही हैं। दावा किया जा रहा है कि इन AI generated तस्वीरों में भगवान राम की हूबहू छवि को उतार दिया गया है।
सोशल मीडिया पर वायरल हो गए 21 साल के राम।
लो, यही तुम्हारे राम हैं।
इक्कीस साल के श्री राम बिल्कुल ऐसे ही दिखाई देते थे।
AI ने बनाई भगवान राम की तस्वीरें।
जब भगवान श्री राम इक्कीस साल के थे तब वो ऐसे ही दिखते थे।
वह तो ऐसे ही दिखाई देते थे।
ऐसे ही दिखा करते थे भगवान राम।
क्या सनातन विरोधी बना रहे हैं षड्यंत्र? ये तस्वीर भगवान श्री राम की है।
इक्कीस साल की उम्र में ऐसे दिखते थे भगवान राम।
भगवान राम इक्कीस साल की।
भगवान एक आध्यात्मिक विषय है और उनके रूप और स्वरूप की भावना को समझना और उसको अपने व्यक्तित्व में उतार पाना हम इंसानों के लिए भी मुश्किल होता है। AI सिर्फ हमारे द्वारा दिए गए डेटा और एल्गोरिथम के आधार पर काम करता है, लेकिन ये हमारी तरह भक्ति, श्रद्धा और आस्था के दिव्य ज्ञान से परिचित नहीं है। भगवान की तस्वीर बनाने के लिए एक व्यक्ति को उस भगवान के प्रति प्रेम, श्रद्धा और समर्पण की भावना के साथ उसके रूप का सही रूपांतर करना पड़ता है। AI कभी भी भगवानों की असली तस्वीर तैयार नहीं कर सकता, क्योंकि भगवान एक धार्मिक भावना है जिन्हें लोग भक्ति, श्रद्धा और विश्वास से समझते हैं। भगवान को एक डिवाइन शक्ति के रूप में समझा जाता है जो कि सर्वव्यापी और सर्वशक्तिमान है। भगवान के रूप का वर्णन सिर्फ शास्त्रों, पुराणों और स्मृतियों में किया गया है और ये सभी ग्रंथ उस समय के मनुष्यों के दिव्य ज्ञान, रिचुअल्स और सामाजिक परिस्थितियों के आधार पर लिखे गए हैं। AI डेटा एनालाइज करके केवल प्रीडिक्शंस करता है, जो पूरी तरह सच्चाई को बाहर नहीं ला सकता। यह केवल संभावित रूप प्रदान करता है। इसके लिए AI एक डीप लर्निंग अप्रोच गन्स का इस्तेमाल करता है। इस काम के लिए गन्स को हिंदू गॉड्स के एक लार्ज सेट्स ऑफ इमेजेस की जरूरत होती है। इन फोटोज को यूज करके न्यू इमेजेस को जनरेट करता है जो कि हिंदू गॉड्स के पुराने इमेजेस से ही सिमिलर होती हैं। अब सवाल ये आता है कि हिंदू गॉड्स की सबसे पहली इमेज लोगों के पास कैसे आई? हिंदू देवताओं की पहली तस्वीर की मूल उत्पत्ति बिल्कुल भी क्लियर नहीं है, क्योंकि यह पहेली प्राचीन काल से ही जुड़ी हुई है। हिंदू देवताओं की सबसे पुरानी recorded image Indus valley civilization के मोहरों और टेराकोटा मूर्तियों पर पाई जाती है, जो दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक है। सिंधु घाटी से मिली इस मोहर में भगवान पशुपति को दिखाया गया है, जो भगवान शिव के अवतार माने गए हैं। इनके अलावा भगवान विष्णु की पहली तस्वीर कैसे बनी, इसका कोई एक क्लियर आंसर नहीं मिलता है, क्योंकि यह अति प्राचीन काल में हुआ था। हालांकि माना जाता है कि विष्णु और उनके अनेक अवतारों की पूजा हजारों वर्षों से हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण हिस्सा रही है। हिंदू ग्रंथों में भगवान विष्णु अक्सर एक नीले रंग के चार हाथों वाले के रूप में वर्णित होते हैं, जो शंख, चक्र, गदा और कमल का फूल पकड़े हुए दिखाई देते हैं। वे अक्सर शेषनाग के ऊपर खड़े या लेटे हुए दिखाई देते हैं और कभी-कभी उनकी सहवासिनी देवी लक्ष्मी उनके साथ होती हैं। इसी के साथ हमें भगवान विष्णु की कई तस्वीरें मिलती हैं।
सारे एलिमेंट्स को एक धागे में पिरोया जाए तो बात एकदम सीधी सी है कि इन तस्वीरों को वर्तमान रूप मिलने में कई हजार वर्षों का समय लगा है और इन्हीं इमेजेस और डेटा की हेल्प से AI इन तस्वीरों को और मॉडिफाई कर देता है। और हर कोई बस यही समझता है कि हिंदू गॉड्स हूबहू ऐसे ही दिखते होंगे। प्राचीन काल से ही महाकवियों ने अपने अपने अनुसार इनको चित्रित किया है। कहते हैं कि महर्षि वाल्मीकि के द्वारा वर्णित श्री राम कालिदास के श्री राम से मैच नहीं होते, कालिदास के श्री राम भवभूति के श्री राम से मैच नहीं होते, भवभूति के श्री राम कंब के श्री राम जैसे नहीं दिखते और तुलसीदास के राम इन सब के श्री राम से अलग दिखते हैं। इसी तरह समय बदलता रहा और भगवानों के रूप में भी निरंतर चेंजेज देखने को मिलते रहे। हर भक्त ने अपनी श्रद्धा और इमेजिनेशन से भगवान के अलग अलग रूप को अपने अंदर संजोया है। और आज के इस मॉडर्न एरा में इंटरनेट पर देखी हर चीजों को सही मान लेना बिल्कुल भी सही नहीं होता है। और इस दौर में किसी भी कल्चर को इंटरनेट की दुनिया से प्रोटेक्ट करना काफी चैलेंजिंग हो जाता है। इस इंटरनेट के वजह से ही हिंदू गॉड्स के रूपों के कई कम्प्लीमेंट्स बन चुके हैं, लेकिन भगवान के किसी भी एक रूप का यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस नहीं मिलता और शायद यह संभव भी नहीं है, क्योंकि भगवान तो हम सबके हृदय में बसे हैं। इस पर आपके क्या थॉट्स हैं, कमेंट्स में हमें जरूर बताइए। तब तक के लिए जय हिंद और जय श्री राम।